हेलो दोस्तों, अगर आप Beltron data entry operator, Beltron stenographer की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में हम Beltron प्रीवियस ईयर का सेट प्रैक्टिस करने वाले हैं और जो लोग data entry operator की तैयारी कर रहे हैं या stenographer की तैयारी कर रहे हैं, दोनों का सिलेबस जो है सेम है। और हम बार बार आपसे यही कहते हैं कि Beltron के जो प्रीवियस ईयर के सेट प्रैक्टिस हैं उनको आप कीजिए, क्योंकि बार बार एक ही सवाल इसमें पूछे जाते हैं और कंप्यूटर का जो सवाल होता है वो लिमिट है और इसीलिए एक ही सवाल को बार बार हर एक सेट में पूछा जाता है। और आपको हम यहाँ पे सेट प्रैक्टिस ही करवा रहे हैं। सेट प्रैक्टिस से आपको बहुत फ़ायदा होगा, आपको पता चलेगा कैसे क्वेश्चन आते हैं। और जब आप वीडियो को देखिएगा तो आपको एक सवाल को एक बार दो बार देखिएगा तो वो ऑटोमेटिक आपको याद हो जाएगा। चलिए आज का शुरू करते हैं सेशन। सबसे पहला सवाल, यहाँ पे हमारा जो सबसे पहला क्वेश्चन है, तो इस क्वेश्चन में यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट जो है यहाँ पे आंसर शो कर दिए हैं, तो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन से ऐसा नहीं होगा। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहला सवाल क्या कर रहा है कि true function belongs to which category of function in M S Excel. इसका मतलब ये हुआ कि एम एस Excel में जो ट्रू function है, ये देखिए ट्रू function किस कैटेगरी से यहाँ पे बिलोंग करता है, किस कैटेगरी से बिलोंग करता है, या ये कह सकते हैं कि ट्रू function जो है किस श्रेणी से संबंधित है। तो इसका सही आंसर यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, ये लॉजिकल से संबंधित है। नेक्स्ट, एम एस power point 2016 के होम टैब में निम्नलिखित में से कौन सा एक function नहीं है। यानी कि आपको बताना यह है कि जब एम एस power point 2016 खोलते हैं तो उसमें होम टैब, यहाँ पे देखिए होम टैब में कौन सा function नहीं रहता है, तो न्यू स्लाइड जो है वो रहता है, और यहाँ पे देखिए सेक्शन ऑप्शन भी रहता है और फाइंड भी रहता है, लेकिन स्लाइड डिजाइन ये इसमें नहीं रहता है। Which of the following is not an input और आउटपुट डिवाइस। यहाँ पे इनमें से कौन जो है ना तो इनपुट है और ना ही आउटपुट है, तो ये रैम जो है ना तो इनपुट है और ना ही आउटपुट है। बाकी ये ती, जो तीनों हैं आपको इनपुट या तो इनपुट है या फिर आउटपुट है। आपको इनपुट आउटपुट डिवाइस याद कर लेना है, कौन कौन से डिवाइस जो है इनपुट है, कौन कौन से जो है आउटपुट है। Next, if a user download a file from Internet Explorer in Windows XP then the default location of download file will be. यानी कि जब आप किसी चीज़ को internet एक्सप्लोरर से डाउनलोड करते हैं, internet एक्सप्लोरर से, विंडोज एक्सपी की बात कर रहा है यहाँ पे, विंडोज एक्सपी में जब आप internet एक्सप्लोरर से कुछ भी डाउनलोड करते हैं तो वो बाय डिफ़ॉल्ट वो कहाँ पे जाके सेव होता है। तो ये अगर आप भी कुछ काम ऐसे करते होंगे तो आपका जो सेव होता होगा वो होता होगा, और ये ऑप्शन नंबर हो जाएगा इसका चार, ये सी में ड्राइव में माई डॉक्यूमेंट इसका सही आंसर है। यहीं पे जो है ये फाइल आके ऑटोमेटिकली डाउनलोड होता है। Next, which of the following is true about Fortran. Fortran के बारे में यहाँ पूछ रहा है फॉर्ट्रान के बारे में कौन सा कथन सत्य है। तो आपको पता होगा कि फॉर्ट्रान जो है एक लैंग्वेज है। तो ये देखिए यहाँ पे प्रोग्रामिंग लैंग्वेज यहाँ पे आपका ये सही है, ये जो है प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। Next, for changing theme of Windows XP which option should be select. अगर आपको विंडोज एक्सपी में, यहाँ पे देखिए विंडोज एक्सपी में अगर आपको थीम चेंज करना है तो आपको कौन सा ऑप्शन सेलेक्ट करना होगा। तो सबसे पहले आपको करना होगा राइट बटन क्लिक, उसके बाद डेस्कटॉप पे जाइएगा, उसके बाद आपको प्रॉपर्टीज़ पे जाना होगा, उसके बाद आपको थीम पे जाना होगा, तब वो चेंज हो जाएगा। mail merge निम्नलिखित में से कौन सा मानक दस्तावेज नहीं है। mail merge में देखिए निर्देशिका होता है, चलिए ठीक है, इन्वेलप भी होता है, पत्र भी होता है, लेकिन मैरिज कार्ड, शादी का कार्ड इसमें मानक दस्तावेज नहीं है। नेक्स्ट, नए mail merge सेटअप विजार्ड में फाइल टाइप का चयन करने के बाद क्या स्टेप है। तो इसका सही आंसर ये हो जाएगा रिसिपेंट को चयन करें, रिसिपेंट को चयन करने का। Which of the following is a type of page size in page layout tab of M S Excel 2016। यानी कि कह रहा है कि इसमें से का page layout M S Excel का जो पेज लेआउट टैब है उनमें से कौन सा एक जो है पेज का साइज है। यहाँ पे देखिए एग्जीक्यूटिव, लेटर, ए फाइव, लीगल। तो ये इसका जो सही आंसर होगा वो होगा लेटर। लेटर जो है सही साइज है इसका। Which of the following is not a part of review menu in M S Word 2016। इनमें से देखिए कौन जो है एक रिव्यू का पार्ट नहीं है एम एस वर्ड 2016 में। तो इसका हो जाएगा सही answer table of contents. Next, M S Word 2016 में क्रॉस रेफरेंस फंक्शन को निम्नलिखित में से किस मेनू से चुना जा सकता है। तो क्रॉस रेफरेंस फंक्शन को अगर आपको चुनना है तो आपको जाना पड़ेगा रेफरेंस मेन्यू में। क्वेश्चन पढ़िए। क्वेश्चन पढ़ने के बाद आपको ये पता चलेगा कि इसमें पूछ रहा है कि मान लिया जाए कि यहाँ पे ए, तीन प्रकार का यहाँ पे सेल है। ये सेल देखिए कुछ इस प्रकार का, ये तीन सेल है। और जब यहाँ पे कोई कंपनी है, कंपनी अपना नाम लिख रहा है तो वो कंपनी का नाम जो है एक सेल में ना आकर के तीन सेल में आ रहा है, यानी कि इतना लंबा उसका नाम है। लेकिन कंपनी चाह रही है कि हमारा जो एक सेल में ही ये नाम हो जाए। तो इसके लिए क्या करना होगा, आपको करना ये होगा कि ये जो तीनों सेल है इसको अगर आप मर्ज कर देते हैं तो ये तीनों हो जाएगा एक सेल में, कुछ इस प्रकार से एक सेल में हो जाएगा। तो इसको आपको क्या करना होगा, तीनों सेल को मर्ज करना होगा। तो ऑप्शन नंबर आपको पता चल गया होगा, ऑप्शन नंबर तीन इसका सही आंसर है।
किस विकल्प से हम देख सकते हैं कि mail merge में मुद्रित या भेजे जाने वाले कैसे हमारे letter, email message, envelope, label या डायरेक्टरी दिखाई देंगे? चलिए इसका जो सही आंसर है, सबसे पहले आपको अपने डॉक्यूमेंट का पूर्वावलोकन करना है। Internet एडेप्टर या network interface card works on which layer of OSI model? तो इसको हो जाएगा आंसर डाटा लिंक लेयर है इसका सही answer. If we want to show hierarchical relationship between some elements, which function sub menu should be used in MS Excel 2016? यदि हम कुछ तत्वों के बीच श्रेणीबद्ध संबंध दिखाना चाहते हैं तो इसके लिए हमें एम एस excel में, एम एस excel में कौन सा सब मेनू का यहाँ पे हमको सिलेक्ट करना होगा? तो इसके लिए सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर चार, इसका सही आंसर है। नेक्स्ट, एम एस excel 2016 में कंडीशनल फॉर्मेटिंग लागू करने का विकल्प निम्नलिखित में से कौन सा जो है नहीं है? ये देखिए नहीं पूछ रहा है, तो ये हो जाएगा इसका font colour. Next, in which menu of M S Excel 2016 the hide and unhide option is available? देखिए हाइड और अनहाइड जो है वो किस में रहता है? एम एस excel के जो हाइड और अनहाइड है वो ऑप्शन कहाँ पे अवेलेबल होगा? तो सबसे पहले ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर दो में, होम जाना पड़ेगा, उसके बाद फिर आपको फॉर्मेट में जाना पड़ेगा। नेक्स्ट, ईमेल का उपयोग पहली बार कहाँ पर किया गया था? ये देखिए इसका आंसर अर्पानेट, अर्पानेट में यहाँ पे किया गया था ईमेल का सबसे पहली बार उपयोग। Which sorry what is the correct sequence of a step of modifying an existing label in mail merge? Mail merge में लेबल को सही करने का, सही करने का ये जो सही सीक्वेंस है वो क्या है? तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा इसका, मेलिंग, लेबल, उसके बाद ऑप्शन पे जाएंगे, फिर प्रोडक्ट नंबर और फिर डिटेल्स पे जाएंगे। नेक्स्ट, माइक्रोसॉफ्ट द्वारा विंडोज एक्सपी किस वर्ष लॉन्च किया गया था? तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, दो हज़ार चार, सॉरी दो हज़ार एक में लॉन्च किया गया था, ऑप्शन नंबर चार। In M S Excel sheet there are unused rows and columns between useful rows and columns. It is required to remove those unused rows and column. What steps will be retaken? ये कह रहा है कि एम एस excel शीट में अगर आपको रोज और कॉलम को आप नहीं चाहते हैं, उसका आपको कोई यूज नहीं है, तो आपको कैसे उसको हटाएंगे या फिर आपको कैसे उसको हटाएंगे, तो इसका स्टेप क्या होगा? तो इसका स्टेप देखिए आपका ऑप्शन नंबर चार, पहले जिस सेल को हटाना है उस सेल को सिलेक्ट करेंगे, होम पे जाएंगे, फिर डिलीट करेंगे और फिर डिलीट सीट रोज और डिलीट सीट कॉलम, यानी कि उस सीट का रोज को डिलीट करेंगे या फिर कॉलम को डिलीट करेंगे। इसका और भी तरीका है, लेकिन आपको ऑप्शन के अनुसार चलना है कि ऑप्शन में यहाँ पे किस ऑप्शन के अनुसार अगर करेंगे तो वो काम हो जाएगा। तो ऑप्शन में ये है, बाकी और भी तरीके हैं इसके।
एम एस वर्ड फॉन्ट में डायलॉग बॉक्स प्राप्त करने के लिए शॉर्टकट कुंजी क्या है? शॉर्टकट कुंजी कंट्रोल डी से होता है, हमारा डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। एम एस एक्सेल 2016 में होम टैब के प्रारूप सब मेनू में प्रोटेक्ट सीट का उद्देश्य क्या है? तो इसका उद्देश्य है निर्दिष्ट सीटों में दूसरों द्वारा अवांछित परिवर्तन करने से रोकना, यानी कि आपको अनयूजुअल जो आदमी है, कोई भी पर्सन, तो उसका कोई भी चेंजिंग ना कर सके। नेटवर्क इंटरनेट में वी एस ए टी का पूर्ण रूप क्या है? तो इसका हो जाएगा very small aperture terminal. Next, slide sorter view में चयनित स्लाइड के साथ निम्नलिखित में से कौन सा कार्य को नहीं किया जा सकता है? तो ये देखिए टेबल को इंसर्ट नहीं किया जाएगा, बाकी ये जो नई स्लाइड जोड़ करना, बैकग्राउंड में फॉर्मेट बैकग्राउंड में परिवर्तन होगा और सेक्शन को जोड़ना होगा। Mister Ranjit, sorry mister Ajit is working in a worksheet and he wants to convert the file into PDF. तो ये पूछ रहे हैं, क्वेश्चन में पूछ रहा है कि अजीत जो है कोई काम कर रहा है एक्सेल सीट में, सीट एक्सेल में ही होता है इसलिए बोले हैं एक्सेल सीट या worksheet में। तो यहाँ पे वो चाहते हैं वो सीट को PDF में कन्वर्ट करने के लिए, तो इनमें से कौन सा जो है यहाँ पे यूज नहीं होगा। तो अगर वो एक्सपोर्ट करते हैं तो भी PDF में सेव करने का ऑप्शन आएगा या PDF में बदलने का ऑप्शन आएगा। प्रिंट करते हैं तो भी चला आएगा। और यहाँ पे नेक्स्ट है फॉर्मेट, फॉर्मेट करेंगे तो वो ऑप्शन नहीं आएगा। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। और सेव एज करेंगे तो भी हमारा PDF में सेव करने का ऑप्शन आता है, तो ऑप्शन नंबर इसका तीन सही होगा। Which of the following input या output device was used in second generation? Second generation में कौन सा यूज किया गया था, कौन सा डिवाइस? तो पंच कार्ड। नेक्स्ट, किसी कंपनी किसी ग्राहक को छह अलग अलग मद प्रदान करती है। बिक्री प्रबंधक अपने पर्यवेक्षक के समक्ष प्रस्तुति के दौरान प्रत्येक मद के लिए एक स्लाइड तैयार करता है। पर्यवेक्षक सभी स्लाइड को एक विंडो में रखना चाहता है क्योंकि वह तुलना कर सके। तुलना करने के बाद जब भी आएगा तो यहाँ पे आपको सॉर्ट करना है, तो यहाँ पे स्लाइड सॉर्टर यहाँ पे आंसर हो जाएगा। असेंबलर के बारे में कौन सा सही है? असेंबलर क्या करता है? ये जो है असेंबलर जो है यह असेंबल लैंग्वेज को यानी असेंबली भाषा को कंप्यूटर प्रोसेस में लिखित प्रतीकात्मक कोड निर्देश के बीच में सेतु का काम करता है ये assembler. Next, the purpose of new windows in view menu of power point is, यानी कि power point में जो न्यू विंडो होता है, ये न्यू विंडो, उसका पर्पस क्या है, उसका मेन उद्देश्य क्या है? तो उसका उद्देश्य होता है ये कि Open the same presentation in other windows, यानी कि एक ही सेम प्रेजेंटेशन को अदर विंडो अन्य विंडो में ओपन कर सकता है ये। कोई निवेशक वर्ष 2018 की अवधि के लिए शेयर की कीमतों में रुझान को जानना चाहता है तो इसके लिए उस कौन सा उपयोग होगा? तो रुझान को जानने के लिए यहाँ पे लाइन chart का उपयोग किया जाता है। आप लोग एक में पढ़े होंगे कि पाई chart क्या है, लाइन chart क्या है। चलिए next, A P I P A का फुल फॉर्म क्या होता है? तो इसका answer automatic private internet protocol addressing. यदि हम अपने कंप्यूटर को विंडोज एक्सपी, विंडोज 7 में पिछले संस्करण में पुनर्स्थापित करना चाहते हैं तो हमें निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प चुनना चाहिए? तो स्टार्ट पे जाएंगे, ऑल प्रोग्राम पे, फिर एसेसरीज में और फिर सिस्टम टूल पे जाएंगे। निम्नलिखित में से कौन सा मेनू स्लाइड्स के बीच आवागमन को विकल्प प्रदान करता है? तो आवागमन को विकल्प प्रदान करने के लिए आपको ये बात हो रहा है यहाँ पे स्लाइड्स, तो स्लाइड किसमें होता है? तो power point में होता है। तो power point में आपको जाना है तो ट्रांजिशन करना होगा, तभी ये जो है प्ले होगा और नेक्स्ट स्लाइड आ जाता है। फिर देखिए एम एस excel 2016 के फॉर्मेट सेल ऑप्शन में सेटिंग के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो गलत करने के लिए पूछ रहा है तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर आपका तीन, रैप टेक्स्ट और अन्य अलाइनमेंट ऑप्शन फॉर्मेट सेल में उपलब्ध नहीं है, ये गलत बात है, होता है। चलिए next, M S Excel formula menu में मैथ एंड ट्रिग फंक्शन निम्नलिखित में से कौन सा नहीं है? कौन सा नहीं पूछ रहा है, तो नहीं में हमारा ये जो स्विच है ये नहीं है, बाकी ये एलसीएम, लॉग और सम तीनों होता है। Next, the function of drawing a line cutting through the middle of selected text is known as, यानी कि बोल रहा है कि जो कि एक फंक्शन में वो जो ड्राइंग है, यानी कि ये देखिए ये कुछ लिखा हुआ है, ठीक है, और लिखा होने के बाद अगर हम इसके बीच से कुछ इस प्रकार से कर दिए, ये देखिए बीच से पूरा का पूरा कट गया है, तो इसको क्या कहते हैं? तो इसको कहते हैं स्ट्राइक थ्रू। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? स्ट्राइक थ्रू। नेक्स्ट, यदि कोई मैनेजर स्प्रेडशीट पर पासवर्ड प्रोटेक्ट को सक्षम करना चाहता है ताकि कोई अधीनस्थ अधिकारी एम एस excel 2016 की सीट से किसी भी कॉलम या रो को न हटा सके, तो वो कौन सा ऑप्शन चुनेगा? तो वो सिंपल सी बात है कि वो प्रोटेक्ट सीट को करेगा। यहाँ पे देखिए प्रोटेक्ट सीट को वो चुनेगा, जिससे कि कोई भी आपको चेंज नहीं कर सकता है बिना आपके परमिशन के। डेजी व्हील क्या है? बहुत ही अच्छा सवाल है। तो ये डेजी व्हील जो है एक प्रकार का प्रिंटर है, बहुत ही अच्छा प्रिंटर है ये।
Next, memory management is a feature या पार्ट ऑफ। मेमोरी मैनेजमेंट जो है किसका पार्ट है, किसका भाग है? तो ये है सिस्टम सॉफ्टवेयर। आप लोग याद रखिएगा सिस्टम सॉफ्टवेयर का भाग है, ना कि एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का। Next, cache memory is used to, cache memory जो है यूज होता है कहाँ? तो ये होता है store program instruction and data that are used repeatedly during program execution, यानी कि प्रोग्राम के दौरान बार-बार प्रोग्राम को स्टोर करने में। Next, if a new hardware is connected to a computer I O ports then from which option we can see driver status then status of that hardware. यदि एक नया हार्डवेयर कनेक्ट करते हैं कंप्यूटर के आई ओ पार्ट्स पोर्ट्स को, तब हम लोग कौन सा ऑप्शन देख सकते हैं ड्राइवर की जो स्थिति है उसका, किस हार्डवेयर से उसकी स्थिति को देख सकते हैं। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा option number 2, device manager. कभी-कभी क्या होता है कि कंप्यूटर में ऐसे वर्ड होते हैं जो कि जिसका हिंदी कर पाना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। तो अगर आपको भी कभी-कभी अगर ऐसा प्रॉब्लम होता है कि जैसे कंप्यूटर का जो क्वेश्चन आप समझ नहीं पा रहे हैं तो आप हिंदी में उसको ट्रांसलेट कर करके भी आप उसको सीख सकते हैं, लेकिन आप कोशिश कीजिएगा कि इंग्लिश में ही याद करने का, क्योंकि हिंदी थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है कंप्यूटर के मामले में। नेक्स्ट, सिस्टम सॉफ्टवेयर में सीपीयू का पूर्ण रूप क्या है? तो सीपीयू का पूर्ण रूप यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन नंबर 3, कैरेक्टर यूजर इंटरफेस। यानी कि आपको यहाँ पे सीपीयू के बारे में पूछा है, सिस्टम सॉफ्टवेयर के बारे में। सॉफ्टवेयर अगर पूछ देगा तो आपका कैरेक्टर यूजर इंटरफेस हो जाएगा, लेकिन अगर आपसे पूछ दे कि हार्डवेयर में सीपीयू का फुल फॉर्म तो हो जाएगा सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, आपको याद रखना है। निम्नलिखित में से कौन सा मेन्यू एम एस एक्सेल 2016 फाइल का नाम बदलने की अनुमति देगा? तो ये देखिए, रेफरेंस नहीं देगा, होम में नहीं है, फाइल, फाइल में जो है आपका रीनेम आप कर सकते हैं। कोई कॉलेज प्रवेश के लिए फॉर्म प्रिंट करता है, इस फॉर्म में कॉलेज के लोगों को सामग्री के पीछे पारदर्शी पाठ के रूप में रखने की आवश्यकता है। तो एम एस वर्ड निम्नलिखित में से किस फंक्शन का उपयोग करेगा? ये इसमें बात हो रहा है, देखिए कि बात हो रहा है इसमें वो जो कोई पेज देखते हैं तो पेज के बीच में आपको देखते हैं यहाँ पे कुछ वाटरमार्क टाइप का कुछ रहता है, लिखा हुआ होता है, इस प्रकार से लिखा रहता है, या फिर उसका कोई कंपनी है तो उसका लोगो बना हुआ रहता है, तो वो उसी की बात कर रहा था। यहाँ पे बात हो रहा है वाटरमार्क का, तो वाटरमार्क इसका सही आंसर हो जाएगा।
Which of the following option is correct about the resizing of a cell in M S Excel? M S Excel में जो सेल है उसका सेल को रिसाइज करने के लिए करेक्ट ऑप्शन इसमें कौन सा होगा? तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, row height and column width can be adjust, यानी कि आप रो को और कॉलम को, लंबाई चौड़ाई को आप एडजस्ट कर सकते हैं। एम एस एक्सेल 2016 में किस टैब या मेनू के संरक्षित वर्कबुक को शेयर करने का ऑप्शन चुना जा सकता है? तो ये हो जाएगा रिव्यू, आपका सही आंसर रिव्यू में। नेक्स्ट, एम एस वर्ड 2016 का फाइल एक्सटेंशन कौन सा है? तो एम एस वर्ड 2016 का फाइल एक्सटेंशन क्या हो जाएगा? डी ओ सी एक्स, इसका सही आंसर है। नेक्स्ट, एम एस एक्सेल में निम्नलिखित में से कौन सा फॉर्मेटिंग सेल्स का एक हिस्सा है? फॉर्मेटिंग सेल का हिस्सा कौन सा है? तो अलाइनमेंट और इंडेंट जो है आपको फॉर्मेटिंग में मिल जाता है। Which of the following is not a category of shapes given in M S Excel by default? By default जो है एम एस एक्सेल में कौन सा जो कैटेगरी है शेप्स वाला, तो उसमें कौन सा आकार को बाय डिफॉल्ट रहता है? सॉरी, यहाँ पे पूछ रहा है कि नहीं रहता है, ये देखिए ध्यान रखना आपको, नहीं रहता है पूछा गया है। तो यहाँ पे देखिए ब्लॉक एरोज रहता है, स्मार्ट आर्ट भी रहता है और रेक्टेंगल भी रहता है, लेकिन आपका जो इक्वेशन शेप है वो नहीं रहता है। किसी पुराने एड्रेस को संपादित करने और नया एड्रेस जोड़ने के लिए mail merge में किस विकल्प का उपयोग किया जा सकता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा लेबल। एम एस वर्ड में फॉर्मेटिंग में हैंगिंग फंक्शन किसके साथ जुड़ा हुआ है? तो हैंगिंग फंक्शन जो है वो इंडेंटेशन के साथ रहता है, इंडेंटेशन के साथ। रूटीन क्या है? तो रूटीन जो है एक प्रकार का, ये देखिए ऑप्शन नंबर दो, हार्डवेयर को डेटा, हार्डवेयर में सॉरी हार्ड ड्राइव में डेटा को बचाने की प्रक्रिया है रूटिंग। ऑप्शन नंबर तीन इसका सही आंसर है। एम एस एक्सेल 2016 के फाइल मेनू का विकल्प निम्नलिखित में से कौन सा है? तो एम एस एक्सेल का जो, जो दो हज़ार सोलह का जो फाइल होता है वो मेन्यू में जो विकल्प होगा निम्नलिखित में से कौन सा होगा? तो वो क्लोज होगा। वर्ष 2019 के लिए 78 कंपनी का बिक्री का डेटा है, उन कंपनी का चयन करना आवश्यक है जिनकी वर्ष के दौरान बिक्री 1000 इकाई से अधिक है। तो इसके लिए एम एस एक्सेल कौन सा फंक्शन का यूज करेगा? तो ये करेगा सॉर्ट ऑप्शन का यूज। सॉर्ट, सॉर्ट मतलब छोटा नहीं होता, सॉर्ट मतलब होता है फिल्टर जो करते हैं आप लोग, एक प्रकार का फिल्टर करना या सॉर्ट लिस्ट करना, ये भी आप कर सकते हैं। तो इसका आंसर सॉर्ट होगा, ऑप्शन नंबर चार। एम एस एक्सेल दो हज़ार सोलह कॉपी करते समय और फिर पेस्टिंग के समय कुछ फॉर्मेटिंग विकल्प प्रदान करता है। ये विकल्प जो है वो कहाँ पाया जाता है? तो ये होता है होम और पेस्ट स्पेशल में।
The distance between the paragraph and page margin in M S Word is known as, यानी कि जो पेज, जो पैराग्राफ होता है और उसका जो पेज का जो मार्जिन होता है उसके बीच की दूरी को क्या कहते हैं, तो वो कहते हैं indent. Next, in an MS Word file a student is preparing notes which default font colour and we wants to mark some keys point with yellow colour background. तो यहाँ पूछ रहा है कि जो एम एस वर्ड का जो फाइल है उसमें एक स्टूडेंट यहाँ पे कुछ नोट्स को तैयार कर रहा है रंग के माध्यम से, जो फॉन्ट है उसका कुछ रंगों के माध्यम से वो लिख रहा है, लेकिन वो चाहता है कि सम कीज यानी कुछ जो कीज हैं, कुछ पॉइंट जो हैं वो येलो के साथ में उसका बैकग्राउंड रहे। तो उसके लिए आपको क्या करना है, जैसे कि यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है, जैसे फॉन्ट स्टाइल लिखा हुआ है, तो इसके जो लिखा हुआ है फॉन्ट है वो रेड में है, लेकिन हम चाहते हैं इसके बैकग्राउंड में येलो कलर का हो जाए, तो यही क्वेश्चन में कहा गया है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो करना पड़ेगा आपको टेक्स्ट हाईलाइट कलर, तो इसका सही आंसर होगा। अगर आप लोग फॉन्ट कलर बोलिएगा तो फॉन्ट कलर में क्या होता है कि इस किस फॉन्ट में आप, जैसे कि ये लिखा हुआ है ब्लैक में और ये लिखा है रेड में, तो ये फॉन्ट कलर हो गया ब्लैक और ये फॉन्ट कलर हो गया रेड। नेक्स्ट, लेकिन इसका सही आंसर क्या होगा, आपको बैकग्राउंड चेंज करना है तो टेक्स्ट हाईलाइट कलर इसका सही आंसर होगा। Which of the full form of EPROM, EPROM का फुल फॉर्म क्या है, erasable programmable read only memory. ये कहाँ पे है, तो ये है ऑप्शन नंबर एक में, erasable programmable read only memory. Next, ये देखिए पूछा गया कि Delhi D E L H I को छः सात स्थानों पर D E H L I के रूप में लिखना है। आप लोग यहाँ पे गौर कीजिए, थोड़ा सा देखिएगा, स्पेलिंग में थोड़ा सा मिस्टेक है, तो इसी को ये चेंज करने के लिए इसमें पूछा गया है कि अगर चेंज करना है तो क्या करना होगा, यानी कि आपको इनडायरेक्टली पूछ रहा है कि आपको रिप्लेस करना है, यानी कि इस स्पेलिंग के जगह पे इस स्पेलिंग को यहाँ पे डालना है। तो इसके लिए रिप्लेस करने का शॉर्टकट क्या है, कंट्रोल प्लस एच, आपको इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन।